हाय एवरीवन, अब बात करने वाले हैं PHP के अंदर Super Global Variables के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा Super Global Variables होते क्या हैं, क्या इनका यूज है, ये कितने टाइप के होते हैं, इन सबके नाम देखेंगे, कुछ Examples रन करके देखेंगे, Interview Questions भी डिस्कस करने वाले हैं। एक चीज़ मैं आपको पहले ही क्लियर कर देता हूँ, इस पार्ट के अंदर Super Global Variables के बारे में हम लोग बेसिक चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं, ओवरव्यू लेंगे, डिटेल के अंदर डिस्कस नहीं करने वाले। ऐसा क्यों, इसका रीज़न मैं आपको बताता हूँ। हर एक Super Global Variable के ऊपर अलग से वीडियो भी आने वाली है और वहां पे हम लोग उनको डेप्थ में डिटेल में स्टडी करेंगे। सात आठ टाइप के ये Super Global Variables होते हैं। अगर इसी पार्ट के अंदर हर किसी को कवर करने लग गया तो वीडियो एक घंटे से भी ऊपर की जा सकती है। सो उसके अंदर में भी आप भी बोर हो जाओगे और हर एक चीज़ को अच्छे से समझ में नहीं पाओगे। तो इससे बेटर ये है कि यहाँ पे हम लोग बेसिक चीज़ें कवर कर लें और हर एक Super Global Variable के ऊपर हम लोग अलग से वीडियो लेके आए। जितने आपको ये दिख रहे हैं ना, हर, हर किसी के ऊपर अलग से वीडियो आने वाली है। इवन एक दो के ऊपर मैं बना चुका हूँ, जैसे गेट, पोस्ट और रिक्वेस्ट वगैरह के ऊपर। ऑलराइट, और ये हमारी PHP की प्लेलिस्ट है जिसके अंदर 56 वीडियोस आ चुकी हैं और भी बहुत सारी वीडियोस आने वाली हैं। उनके बाद एक प्रोजेक्ट भी आएगा और हर एक टॉपिक के साथ में Interview Question भी कवर करते हैं जो आपकी जॉब में, इंटरव्यूज में काफ़ी हेल्प करते हैं। सो ओवरऑल काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट है, पूरी देखना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया। अब चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ कि Super Global Variables होते क्या हैं। पहली चीज़ मैं आपको बता देता हूँ एक जो मे बी आप कंफ्यूज हो रहे हो कि इनको यूजर डिफाइन करता है या फिर ये कौन बनाता है इनको। इनको यूजर यानी कि प्रोग्रामर इनको डिफाइन नहीं करता, ये PHP के अंदर बाय डिफॉल्ट डिफाइंड होते हैं। यानी कि जैसे ही आप लोग PHP यूज करना स्टार्ट करते हो तभी आप इनको यूज करना शुरू कर सकते हो बिना डिक्लेयर करे हुए। PHP की लाइब्रेरी में ही बने हुए होते हैं, इनको यूजर को डिफाइन करने की जरूरत नहीं होती। सेकेंडली, ये ऐसे वेरिएबल्स होते हैं जिनको आप प्रोजेक्ट में कहीं पर भी किसी भी PHP file के अंदर एक्सेस कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि आपने लॉगिन वाली फाइल बनाई तो उसी के अंदर आप एक्सेस कर पाओगे, कहीं पे भी इनको एक्सेस कर सकते हो, राइट। सो सिंपली अगर मैं इन दोनों लाइन को कंबाइन करने की कोशिश करूं तो आप ये कह सकते हो Super Global Variables वो होते हैं जो ग्लोबली डिफाइंड होते हैं PHP के अंदर और आप इनको कहीं पर भी एक्सेस कर सकते हो और इनको यूजर डिफाइंड नहीं करता। ऑलराइट, चीजें समझ में आ गई। अब बात करते हैं कि कितने टाइप के होते हैं सुपर ग्लोबल। आप यहाँ पे देख सकते हो डॉलर ग्लोबल्स नाम से होता है, एक डॉलर सर्वर नाम से, request, post, get, file, cookie, session और डॉलर ENV। सो ये इतने Super Global Variable होते हैं। डॉलर ENV है ये आ, बहुत लोग पहले यूज नहीं करते थे, ये रिसेंटली इंट्रोड्यूस हुआ है और बाकी सब पहले से भी होते थे। सो, देखो सेशन, कुकीज, हो सकता है इनका आपने कहीं ना कहीं नाम सुना हो, आ, किसी वेबसाइट के अंदर भी आप जब आप कोई वेबसाइट ओपन करते हो तो वहां पे लिखा होता है ना एक्सेप्ट कुकीज वगैरह हो, तो ये वो वाली भी चीजें भी होती हैं। तो धीरे धीरे इनके ऊपर सेपरेट वीडियोस भी आएंगी जहां पे डिटेल में डिस्कस करेंगे, बट यहाँ पे ओवरव्यू इनका डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं ग्लोबल्स की। ग्लोबल्स क्या होता है कि जितने भी आपके प्रोजेक्ट के अंदर ग्लोबल वेरिएबल्स होते हैं ना, user defined global global variables होते हैं, उनकी आपको लिस्ट उठा के दे देता है।
मैं आपको दिखाता हूँ एक एग्जाम्पल से। सो, अभी के लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, लगाता हूँ डॉलर ए और इसमें डाल देता हूँ मैं टेन। तो ये क्या हो गया, डॉलर ए जो था ना ये हमारा एक ग्लोबल वेरिएबल हो गया, बिकॉज इसको हमने किसी फंक्शन के अंदर डिक्लेयर नहीं करा। अगर आपको ये भी नहीं पता कि ग्लोबल वेरिएबल्स क्या होते हैं और लोकल वेरिएबल्स क्या होते हैं, तो इस प्लेलिस्ट के अंदर से ना वीडियो नंबर ये देख लेना 51, वहां पे मैंने लोकल और, और ग्लोबल वेरिएबल के बारे में अच्छे से बताया। सो ये होता है हमारा एक ग्लोबल वेरिएबल जो किसी एक फंक्शन के अंदर लिमिटेड नहीं होता, जिसको हम लोग फंक्शंस वगैरह से बाहर डिक्लेयर करते हैं, ठीक है। सो अब मान लो ऐसे आपके प्रोजेक्ट के अंदर 50 वेरिएबल बने हैं और आप देखना चाहते हो कि कितने वेरिएबल्स बने हुए हैं, उनकी आपको शायद जरूरत पड़े, आप उनकी वैल्यूज को गेट करना चाहते हो, तो आप अगर सबको देखना चाहते हो ना तो सिंपली आप क्या करोगे, यहाँ पे करो प्रिंट आर और इसमें लिख सकते हो डॉलर ग्लोबल्स, और जैसे ये लिखोगे इसको एक बार के लिए मैं हटा देता हूँ, इसको मैं एक बार के लिए हटा देता हूँ और ये वाली पीएचपी की फाइल मैं एग्जीक्यूट करता हूँ तो देखो यहाँ पे गेट पोस्ट कुकीज फाइल्स ऐसा कुछ आ गया, बट सब कुछ खाली पड़ा है, इसके अंदर कुछ है नहीं। अगेन आप यहाँ पे मेरे से क्वेश्चन पूछोगे कि ठीक है ग्लोबल वेरिएबल था, आपने डिक्लेयर कर दिया, तो इसके अंदर ये ग्लोबल वेरिएबल दिखना चाहिए, ये ग्लोबल वेरिएबल है तो जी हाँ बिल्कुल दिखेगा, अब आप यहाँ पे देख सकते हो। बट इसके अलावा एक और क्वेश्चन ये पूछ सकते हो जिसकी मैं बात कर रहा था कि इतनी सारी फाइल्स डिफाइन कर रखी है हम लोगों ने इस फोल्डर के अंदर, तो इनकी जो वेरिएबल्स वगैरह थे, अगर हम लोग कहीं पे भी जाते हैं तो कहीं ना कहीं पे वेरिएबल्स डिक्लेयर कर रखे हैं ना हमने, यहाँ पे देखो यहाँ पे कांस्टेंट वगैरह, तो ये हमें क्यों नहीं दिख रहे इसके अंदर? इसका रीजन ये है कि एक फाइल के अंदर वही वेरिएबल्स दिखते हैं जो उसे अटैच हों। अगर हम लोगों ने इंक्लूड करा होता, इस फाइल के अंदर सारी की सारी फाइल को लोड करा होता, तो वो डेफिनेटली दिखते इसके अंदर, तब कोई दिक्कत नहीं आने वाली थी। बट इस फाइल के अंदर कोई भी और फाइल इंक्लूडेड नहीं है, एडेड नहीं है, इसी वजह से इसी फाइल का डाटा इसके अंदर दिखेगा, बाकी फाइल्स का नहीं दिखेगा। ऑल राइट, सो यहाँ पे आप देख सकते हो क्या हुआ हमारे पास, हमने एक वेरिएबल डिक्लेयर करा डॉलर ए, तो इसकी वैल्यू हमें यहाँ पे कितनी कहाँ दिख गई इस तरीके से। अगर आप थोड़ा सा इसको अच्छे से देखना चाहते हो तो यहाँ पे कर सकते हो प्री टैग का यूज। ये वैसे तो एक प्री पीएचपी का एचटीएमएल का टैग होता है, बट अगर आप पीएचपी यहाँ पे प्री यूज करोगे तो आपको थोड़ा सा इस तरीके से दिखाई देगा अच्छे तरीके से। सो यहाँ पे गेट पोस्ट ये क्या होते हैं अभी आपको पता चलेगा। तो ये हम लोगों ने एक वेरिएबल डिक्लेयर करा दस, ये ग्लोबल वेरिएबल था और यहाँ पे हमें दिख गया। सुपर ग्लोबल और ग्लोबल इन दोनों में कंफ्यूज मत होना। सुपर ग्लोबल पीएचपी में प्री डिफाइंड होते हैं और जो नॉर्मल ग्लोबल होते हैं वो खुद हम लोग डिफाइंड करते हैं, ठीक है, ओके जी। सो इसके बाद में अगर मैं यहाँ पे कोई कॉन्स्ट भी डिक्लेयर करता हूँ, लेट्स मैंने यहाँ पे करा कॉन्स्ट और उसका मैंने यहाँ पर नाम रखा डेटा और इसमें रख देता हूँ यहाँ पे ट्वेंटी, और अब आप यहाँ पे आते हो सेमी कोलन लगाने के बाद में यहाँ पे रिफ्रेश करा तो इसके अंदर ये वेरिएबल जो कांस्टेंट था वो नहीं दिखाएगा, बिकॉज ये सुपर ग्लोबल वेरिएबल्स होते हैं, ये वेरिएबल्स ही दिखाते हैं, कांस्टेंट वगैरह को नहीं दिखाते हैं। ऑलराइट, और अगर ये कांस्टेंट की जगह पे होता dollar variable, dollar data variable, अब मैं इसको सेव करता हूँ, अब मैं यहाँ पे आता हूँ तो आप देख सकते हो एक और वेरिएबल यहाँ पे दिख गया। सो कहने का मतलब ये है कि जो ये ग्लोबल्स नाम से सुपर ग्लोबल वेरिएबल होता है, ये क्या करेगा, आपके प्रोजेक्ट में जितने भी ग्लोबल यूजर डिफाइंड वेरिएबल होंगे वो सब कुछ आपको यहाँ पे ला के दिखा देगा। ठीक है जी, एक इसकी चीज हो गई। अब मैं इसको करता हूँ यहाँ पे कमेंट आउट। अब बात करते हैं सेकंड वाले की। सेकंड वाला कौन सा था हमारा? सर्वर। डॉलर सर्वर क्या करता है, आपको सर्वर की सारी की सारी इंफॉर्मेशन देता है। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सबसे पहले सेम इसी तरीके से कॉपी पेस्ट करके यहाँ पे लगा देता हूँ डॉलर अंडरस्कोर सर्वर, ये लिखा, और अब इसको यहाँ पे रिफ्रेश करो तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस सर्वर की यूनिक आईडी क्या है, इसकी होस्ट आईडी क्या है, इसके अंदर जितनी भी इसकी सर्वर की, यानी कि जब अपाचे हम लोग जो इंस्टॉल करते हैं ना उसकी सारी की सारी इंफॉर्मेशन, इस स्क्रिप्ट जो फाइल हम लोग रन कर रहे हैं उसका पाथ क्या है, इसका रिक्वेस्ट यूआरएल का क्या है, पीएचपी का सेल्फी का मतलब आप सेल्फी भी यही कह सकते हो कि आपका इसका पाथ क्या था प्रोजेक्ट का, राइट, इस फाइल का पाथ क्या था, और स्क्रिप्ट नेम भी आप यही कह सकते हो, ठीक है। और कितना टाइम लगता है इसको एग्जीक्यूट वगैरह करने में, जितनी भी चीज़ें होती हैं सारी की सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिख जाएंगी। प्लेटफॉर्म कौन सा मैं जैसे कि मैक ओएस यूज कर रहा हूँ तो वो भी आपको यहाँ पे दिख रहा है, राइट। सो ये आपको सर्वर की इंफॉर्मेशन उठा के देता है। अगर आपको किसी एक स्पेसिफिक चीज़ चाहिए, जैसे कि आपको चाहिए आ, इसका फाइल का पाथ ही चाहिए, रिक्वेस्ट यूआरएल चाहिए, तो आप सिंपली यहाँ पे इस तरीके से लिख सकते हो, तो आपको इसका एक स्पेसिफिक डेटा भी मिल जाएगा कि भाई इस वाली फाइल से ये रिक्वेस्ट आई, ठीक है जी। सो ये हो गया हमारा एक और वेरिएबल। सेकंड, इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, आ, ये हम लोगों ने देख लिया। देन हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट वाले की, which is request. So dollar request, वैसे इसके बारे में हमने एक बार पढ़ा था पहले, अगर आप जस्ट इससे लास्ट वाली वीडियो देखोगे ना तो मैंने इसके बारे में बताया, बट स्टिल रिक्वेस्ट का मतलब क्या होता है कि जब भी आप लोग एक फाइल के अंदर डाटा को सेंड करते हो एचटीएमएल पेज से या फिर किसी भी गेट या पोस्ट रिक्वेस्ट से, तो वो आपको रिक्वेस्ट वाले Super Global Variable के अंदर दिखता है। बट अभी हम लोग कैसे देख सकते हैं, अभी तो हमारे पास कोई एचटीएमएल पेज है नहीं, बिल्कुल देख सकते हैं। जो हमारा लॉगिन वाला पेज था ना, लॉगिन डॉट पीएचपी, इसके अंदर करते हैं ना हम लोग गेट एक्शन था, तो यहाँ पे लगा देता हूँ Super Global Variable, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग लॉगिन वाला पेज ओपन कर लेते हैं एक बार के लिए। लॉगिन वाला पेज ओपन करा, इसके अंदर मैंने यहाँ पे डाला इस तरीके से, और जैसे मैंने आया तो यहाँ पे देखो सुपर ग्लोबल फाइल के अंदर यहाँ पे गेट रिक्वेस्ट आई, और इसका देख सकते हो हमारे पास क्या मिल गया, यूजर नेम और पासवर्ड, इस तरीके से। अगर ये पोस्ट रिक्वेस्ट होती तो भी मिलता, बिकॉज जो रिक्वेस्ट वाला डॉलर अंडरस्कोर रिक्वेस्ट होता है ना, ये गेट और पोस्ट दोनों के डाटा को लेके आता है, और dollar post only post type के डाटा को लेके आएगा, dollar get only get type के डाटा को लेके आएगा। तो अब हम लोग ये भी चेक कर लेते हैं। यहाँ पे मैं लिखता हूँ डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट इस तरीके से, बट क्या यहाँ पे कोई पोस्ट डेटा है हमारे पास? ये तो गेट डेटा है, तो यहाँ पे खाली आ गया। अगर मैं इसको फिर से रन करने की कोशिश करता हूँ यहाँ पे देखो तो यहाँ पे क्या आ गया, गेट टाइप का डेटा ना हमें यहाँ पे, बिकॉज यहाँ से कौन सा डाटा सेंड कर रहे हैं हम लोग, गेट टाइप का, तो इसीलिए यहाँ पे इसने क्या प्रिंट करा, कुछ भी नहीं कि भाई पोस्ट का तो मुझे कुछ मिला ही नहीं है। अगर मैं यहाँ से इसमें पोस्ट टाइप का डेटा डेटा सेंड करता हूँ और यहाँ पे हम लोग पोस्ट में इस तरीके से प्रिंट आउट करवा रहे हैं तो डाटा दिखेगा पूरा इसका। अब मैं यहाँ पे जाता हूँ अनिल, पासवर्ड मैंने कुछ भी डाला और अब आप देखो डाटा का डाटा मिल गया यहाँ पे, ठीक है। अब इसी तरीके से अगर मैं यहाँ पे एक काम करता हूँ ना इन सबको, बिकॉज ये वाला कोड मैं आपको प्रोवाइड भी करवाऊंगा बाद में गिटहब के ऊपर, तो सबको मैं यहाँ पे कमेंट कर करके रख लेता हूँ। तो यहाँ पे डॉलर रिक्वेस्ट, ये पोस्ट हो गया, ये पोस्ट हो गया, और इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, गेट कर लेते हैं, ठीक है। अब गेट के अंदर भी आपको कुछ नहीं दिखने वाला, बिकॉज ये कौन सा डेटा लेके आता है, जो गेट टाइप का डेटा होगा। अगर मैं यहाँ पे फॉर्म से अब गेट टाइप का डेटा सेंड करूंगा, यहाँ पे आऊंगा तो आपको वो दिख जाएगा। मैं यहाँ पे ब्रूस करा, पासवर्ड डाला मैंने यहाँ पे कुछ भी, लॉगिन करा, तो देखो अब आपके पास जो यहाँ पे डेटा था वो आपको यहाँ पे दिख रहा है, गेट रिक्वेस्ट के अंदर डेटा मिल गया, ठीक है। ऑलराइट, अब इसके बाद आता है फाइल्स। जब भी हम लोग फाइल्स अपलोड करते हैं, इनके बारे में अलग से वीडियो आएंगे, यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करने का फायदा है नहीं, मैं आपको वैसे ही थोड़ा आइडिया दे देता हूँ। जो डॉलर फाइल्स होते हैं ये क्या करते हैं, जब आप लोग फाइल्स अपलोड करने की कोशिश करते हो ना आ, किसी सर्वर के ऊपर, जैसे कि आप लोग प्रोफाइल फोटो या फिर कुछ भी पीडीएफ वगैरह, तो इसके अंदर सारी की सारी फाइल्स आपको मिल जाती हैं। कुकीज़ क्या होती हैं, जो ब्राउजर के अंदर आप लोग डाटा को सेव रखना चाहते हो, जैसे आपने मैंने आपको बताया था ना कि किसी वेबसाइट के ऊपर जाते हो, फर्स्ट टाइम ओपन करते हो तो वहाँ पे आता है manage cookie, accept all cookies, ऐसा कुछ ऑप्शन आता है। तो उस तरीके से वो सारी की सारी कुकीज़ इसके अंदर जाते हैं। सेशन क्या होता है कि मान लो आपने एक पेज के ऊपर डेटा था वो स्टोर करवा लिया लॉगिन, बट आप बाद में दूसरे टैब में, तीसरे टैब में आप लोग सेम प्रोजेक्ट को ओपन करने की कोशिश कर रहे हो, राइट, और वहां पे चेक करो कि यूजर लॉगिन है कि नहीं है, तब आप सेशन की हेल्प से करते हो। सेशन के अंदर क्या होता है कि डेटा मेंटेन्ड रहता है आपका, खोता नहीं है। इन्वायरमेंट, जो आप इन्वायरमेंट यूज कर रहे हो उसके बारे में पूरी पूरी इंफॉर्मेशन आपको देता है कि आपने कुछ एक्सटर्नल लाइब्रेरीज यूज करी हैं, किस इन्वायरमेंट के अंदर कौन से सर्वर टाइप का यूज कर रहे हो, सारी की सारी चीजें आपको इसके अंदर मिल जाते हैं। इवन सबके ऊपर अलग से वीडियोस आएंगी, सो डोंट वरी, उसके बारे में टेंशन लेने की जरूरत आपको है नहीं। गेट, पोस्ट, रिक्वेस्ट, इन तीनों के ऊपर ऑलरेडी वीडियोस आ चुकी हैं, अगर आप यहाँ पे देखोगे तो लास्ट वीडियोस थी इनके बारे में। पहले मैंने सुपर ग्लोबल के बारे में क्यों नहीं बताया, अदरवाइज आप कंफ्यूज रहते हैं, आपको थोड़ा सा आइडिया लगा गेट, पोस्ट और रिक्वेस्ट के बारे में, अब सुपर ग्लोबल को आप आराम से समझ पा रहे होगे। Interview Question, जितने भी यहाँ पे Super Global Variables दिख रहे हैं ना, किसी का भी नाम उठा के पूछ सकते हैं कि इसका क्या काम है, जैसे ग्लोबल्स का तो आप उसका बता सकते हो, फाइल्स का, पोस्ट का, रिक्वेस्ट का, इन, इनके बारे में पूछा जा सकता है, राइट। आपसे ये पूछ सकते हैं कि सुपर ग्लोबल वेरिएबल आप खुद से डिफाइन करते हो, आप बोलोगे नहीं, ये पीएचपी के अंदर ऑलरेडी डिफाइंड होता है। सो आई होप आपको यहाँ पे काफी कुछ सीखने को मिलेगा, मिला होगा। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, कमेंट सेक्शन में फीडबैक दो, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है, मैं आपके लिए और वीडियोस को ले आ पाता हूँ, और ये आपके लिए कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट है, राइट। सो ये मेरा पेटीएम का डोनेशन नंबर, अगर आप डोनेशन करना चाहते हो। Thank you guys.